अगर आप अपना UPI pin change करना चाहते हैं या फिर आप अपना UPI pin भूल गए हैं तो उसको किस तरह से चेंज करेंगे, आज मैं इस वीडियो में यही बताने वाला हूं। इसके लिए आपको सबसे पहले अपना Google pay app ओपन करना होगा। उसके बाद आप राइट साइड में ऊपर अपना आइकन देख पाएंगे, इस आइकन पर क्लिक करेंगे। इस तरह से आपके सामने एक पेज ओपन होगा जहां पर आपका बैंक अकाउंट होगा। आपके उसमें दो बैंक या तीन बैंक या फिर एक बैंक अकाउंट लिंक हो सकता है या फिर ज़्यादा भी हो सकते हैं। जैसे कि मेरे इसमें आप एक बैंक अकाउंट लिंक देख रहे होंगे, इस पर क्लिक करेंगे। एसबीआई का बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, और इस पर हम क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं आपको नीचे ऑप्शन दिखाई देता है forget UPI pin. ये उन लोगों के लिए होता है जो अपना UPI pin भूल गए हैं। अगर आप अपना UPI pin change करना चाहते हैं और जो पुराना UPI pin है अगर आपको याद है तो आप राइट साइड में ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऑप्शन आता है चेंज UPI pin का। अगर आपको पुराना वाला UPI pin याद है और आप नया UPI pin change करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है।
उन लोगों की बात करेंगे जिन लोगों को अपना UPI pin बिल्कुल याद नहीं है या वो पूरी तरह से भूल गए हैं अपना UPI pin, उनको क्या करना होगा, forget UPI pin पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप forget UPI pin पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह से एक पेज ओपन होगा। मैं अभी सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए आपको दिखा नहीं पा रहा हूं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि आपके सामने एक पेज ओपन होगा जिसमें कि आपका जो एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड है, उसकी डिटेल्स आपको डालनी होती है। उसमें इस तरह का कार्ड होगा, इसमें से लास्ट के छः डिजिट आपको डालने होते हैं और, और इसके जस्ट नीचे आपको मंथ और ईयर डालना होता है इस तरह से, ठीक है। अब जैसे ही आप ये नंबर्स डाल देते हैं उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होता है। डेबिट कार्ड डिटेल डालने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। इसका मतलब आपका जो नंबर है, फ़ोन नंबर जो बैंक से लिंक है, उस पर एक ओटीपी गया होगा। उस ओटीपी को आप इस यहाँ पर डालेंगे और नीचे आप नया UPI pin क्रिएट करेंगे। तो देखा दोस्तों आपने कितना आसान है UPI pin change करना। उम्मीद करता हूँ आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी और आप हमसे जुड़कर बहुत ही खुश होंगे। थैंक यू सो मच दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, नमस्कार। जो नए हैं लोग वो चैनल को सब्सक्राइब करें और पुराने वालों को तो इसी तरह से फ़ायदा होता रहेगा। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।